हेलो दोस्तों, आज मैंने Amazon mini TV पर रफ्ता रफ्ता नाम का एक शो देखा। एंड यार इस शो के राइटर्स में नाम आता है हुसैन दलाल और अब्बास दलाल का, जो इससे पहले ताज़ा खबर को लिख चुके हैं एंड ढिंडोरा के को स्क्रीन प्ले राइटर भी थे। हालांकि ढिंडोरा का ओरिजिनल आइडिया bhuvan bam का था। सो इन शॉर्ट हुसैन दलाल और अब्बास दलाल इससे पहले दो ठीक ठाक अच्छे एंटरटेनिंग शो दे चुके हैं, बट यार यहाँ पर आकर वो कैसे चूक गई ये समझ नहीं आता। इस शो का plot, script writing, story telling मुझे जरा भी पसंद नहीं आई। यहाँ पर बिल्कुल भी डेप्थ नहीं है, मैं इसमें बिल्कुल भी इन्वेस्ट ही नहीं हो पा रहा था। मुझे यहाँ पर कुछ भी ऐसा दिखाई नहीं पड़ा जो मुझे जरा भी एंगेजिंग इंटरेस्टिंग लगा हो, जिसे देखने में मजा आया हो या फिर जो आपको आगे भी देखने के लिए मजबूर कर पाए। कुछ भी यहाँ पर कन्विंसिंग रिलेटेबल जैसा नहीं हो पाता। यार इससे ज्यादा अच्छे शोज तो स्टार प्लस और सब टीवी पर आते हैं, कम से कम उनमें डेप्थ तो होती है, कैरेक्टर्स में हम इन्वेस्ट हो पाते हैं, लेकिन यहाँ पर तो राइटिंग ही ढीली है। सेकंड एपिसोड में जब उसके चाचा आते हैं, भाई वो इतना पकाते हैं कि मेरा मन कर रहा था कि मैं इसे वहीं पर छोड़ दूं। अतुल श्रीवास्तव यहाँ पर मंगल चाचा के किरदार में है और उनका वो कैरेक्टर कुछ भी बोलेगा, मतलब बुरा ही बोलेगा और बाद में हंसकर कहेगा जस्ट किडिंग। यार इतना इरिटेटिंग कैरेक्टर है वो कि मैं क्या ही बताऊं। वैसे ही फर्स्ट एपिसोड में राकेश बेदी का कैरेक्टर वो ऐसे ही घर में घुसे चले आते हैं, ऊपर से उनकी फालतू की बातें और फिर उनका ग्रैंडसन। और वैसे ही सेकंड एपिसोड में चाचा चाची और वो सब ड्रामा एंड हद तो हो जाती है थर्ड एपिसोड में। सोलह मिनट का वो एपिसोड है और वहाँ पर ये लोग इतनी देर तक बस चूहा ही पकड़ते रहते हैं। और फिर फिफ्थ एपिसोड में दोबारा से यही, पहले वो लोग एक हॉरर मूवी देखते हैं और फिर पूरे घर में डर डर के घूमते हैं कि कहीं भूत तो नहीं है। आई I mean mean, मतलब क्या है ये, क्या सोचकर इसे लिखा और कहाँ से ये आइडिया लाए हो यार। ताजा खबर देखकर मुझे लगा था कि ये लोग हमें कुछ अच्छा देंगे, फ्यूचर में हमारे सामने कुछ अच्छा प्रेजेंट करेंगे, लेकिन वो ये लाए हैं। अगर मैं इस शो को एक घंटे का टॉर्चर कहूँ तो शायद यह पूरी तरह से गलत नहीं होगा। यार हमें पता है कि एक शो में, मूवी में सब कुछ ही स्क्रिप्टेड होता है, बट एटलीस्ट आप हमें एहसास तो मत दिलाओ। यहाँ पर जो सपोर्टिंग एक्टर्स जो कुछ भी कर रहे थे उसे देखकर साफ साफ लगता है कि ये लोग एफर्ट लगाकर वो चीज वो एक्टिंग कर रहे हैं। ऐसा फील होता है कि उनसे करवाया जा रहा है और इसीलिए मैंने कहा कि इसमें डेप्थ नहीं है, राइटिंग में दम नहीं है, कुछ भी यहाँ पर नेचुरल सा लगता ही नहीं है। हालांकि bhuvan bam और वो एक्ट्रेस सृष्टि वो यहाँ पर अच्छे लगते हैं, उन दोनों की एक्टिंग मुझे पसंद आई, बस उन्हीं की अच्छी एक्टिंग की वजह से मैं इसे देखे जा रहा था। बट ऐसे सिक्स्थ एपिसोड में यह शो फ्लैशबैक में जाता है तो वहाँ पर चीजें कुछ अच्छी हुई और सिर्फ वही पार्ट मुझे इंगेजिंग लगा, वहाँ पर मैं इस शो में इन्वेस्ट हो पाया। एंड यार स्टोरी के बारे में तो मैं बताना ही भूल गया। शो एक न्यूली मैरिड कपल पर फोकस्ड है जिनकी आपस में कुछ खास नहीं बनती, बट धीरे धीरे जब वो लोग एक दूसरे को समझते हैं, एक ही घर में रहते हैं, तो एंड में चीजें अचानक से सही हो जाती हैं, that's all. And इस शो की एक और घटिया चीज मुझे ये लगी कि ये हर एक एपिसोड में एक अलग ही टॉपिक को उठाता है। मतलब जैसे एक एपिसोड में ये लोग चूहा पकड़ते रहते हैं, यहाँ तक कि ये लोग चूहे से इतना डरते हैं कि कोई सोफे पर चढ़ा हुआ है और कोई कहीं और छिपा हुआ है। एंड एक अगले एपिसोड में वो लोग हॉरर मूवी देखते हैं तो वहाँ पर एक अलग ही ड्रामा स्टार्ट होता है। सो यहाँ पर इस शो में यही फालतू की बेफिजूल चीजें होती रहती हैं और इस शो का डायरेक्शन भी उतना ही घटिया है जितना कि इसका प्लॉट। मतलब डायरेक्टर यहाँ पर हमें अपने साथ कनेक्ट ही नहीं कर पाते। तो भाई bhuvan bam से मुझे ऐसे घटिया शो की उम्मीद तो जरा भी नहीं थी। हालांकि उनका काम अच्छा है। एंड वन मोर थिंग, अगर आप इस शो का फर्स्ट एपिसोड देखने के बाद डायरेक्ट सिक्स्थ एपिसोड को देखने लग जाओगे तो आपको कहीं पर भी ऐसा फील ही नहीं होगा कि आपने कुछ बीच में मिस कर दिया। कुछ इस अंदाज में इसे प्रेजेंट किया गया है। बट ये सिक्स्थ और सेवेंथ एपिसोड आपको बारी बारी एक साथ देखने पड़ेंगे, तो यार स्किप करो। मुझे तो दो चार चीजों को छोड़कर यहाँ पर कुछ भी अच्छा नहीं लगा। Such a waste of time. So two stars just for Bhuvan Bam and the actress Srishti. That's my rating for Rafta Rafta. मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये शो rafta rafta देखा है तो मुझे नीचे लिख कर बताना कि आप लोगों का इस पर क्या टेक है। And of course like share and subscribe करना चैनल को, वीडियो को। चलिए it's the moment for me to say tata.